दा फैट फाइंडर सच्चाई से रूबरू दा फैट फैट फैंडर में आपका स्वागत है दा फैट फैंडर सोसल मीडिया पर वाइरल जूट की सच्चाई आपको बताता है और साथ ही वो नीज देने की कोशिश करता है जो दूसरे माध्यमों से आपको पता नहीं लग पाती है अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा ले ताकि जब भी मैं वीडियो अप्लोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रह जैसा कि वीडियो का थमनिल देखकर आपको पता लगी गया होगा कि आज मैं करोना वायरिस फैलने का केंदर बने धार्मी कस्थल के उपर बात करने वाला हूँ भारत में सुरुवाती दिनों में जब करोना वायरिस फैल रहा था तो भारत की इसलामोफोविक मेडिया ने एक प्रोगेंडा करके तबलिगी जमात को लेकर मुस्लिम समुदाय के खिलाफ इतनी नफरत फैलाई कि देश के कई हिस्सों में मुस्लिम समुदाय का बैसकार कि जाने लगा फल सब्जी वालों को धर्म के आधार पर व्यवपार करने से रोका जाने लगा और कोरोना महामारी के चलते पिछले 80 दिनों से बंद रहने वाले तिरुपती मंदिर को 11 जून को खोला गया था जिसके बाद वहाँ पर 100 से ज्यादा इस टाफ कोरोना संकरमित प गये हालाकि यह कोई पहली बार नहीं है जब कोई पूजा अस्थल या धार्मिक आयोजन कोरोना फैलने का केंदर बना हो वह अलग बात है कि मीडिया संग और उसकी मिस्नरी ने हमें मौलाना साथ का नाम याद करा दिया है तो आईए एक जाजा लेते हैं कोरोना फैलने का क को रंटाइन किया गया था जबकि तबलीगी जमात मामले में लगबग 25,000 लोगों को को रंटाइन किया गया था मरकच की तरह ही महराष्ट में एक हिंदू सत्संग में भाग लेने आयत 1300 लोग लगबग लोकडाउन में फसे हुए थे कोरोना होट स्पोर्ट कुलबर्गी म सिंदेश्वर धार्मिक मेले में हिंदू समुझाय के लगबग 1000 लोगों ने लोगडाउन के सारे नियमों को तोड़ कर धार्मिक रत यात्रा में हिस्सा लिया था अब बात करते हैं चौती घटना की राजस्थान में उड़ाई गई थी लोगडाउन की धज्जियां भूं नगर में नेजा की सवारी में उम्रे थे डेढ़ हजार हिंदू समुझाय के लोग किसी की नहीं सुनी थी सिर्फ इन पांच घटनाओं की आप जब डाटा निकालेंगे और देखेंगे तो आपको पता लग जाएगा कि किस तरीके से तबलीगी जमाब के कुछ लोगों को क पाने पाये जाने के बाद पूरे मुस्लिम समुझाय के खिलाप नफरत फैलाई गई थी जमाब के लोग ठीक होने के बाद अपने इंसानियत का परीचे देते हुए अपने प्लाजमा को डोनेट कर रहे हैं खबर अच्छी लगी हो तो इसे ज्यादा से ज्यादा सेर करें धन्यवाद जैनि